फिल्म स्टार्ट शारु खान के बेटे आर्यन खान को जमाना तो मिल गई है लिकिन रिहाई का अभी इंदिजार है और अभी कोट के आदिश की कॉपी जेल पहुचेगी, कागसी कारवाई होगी और फिर आर्यन और्थर जेल से बाहरा पाएंगे इसमें कल तक का वक्त भी लग सकता है मन्नते पूरी हो गई, 25 दिनों का वो बुरा वक्त बीद गया शारुक के घर खुशियों भरे दिन लौट आए बेटे की रिहाई का आदेश आ गया, अब जेल से बाहर आने का इंतजार है कागसी कारवाई के बाद, आज बॉलिवुद स्टार शारुक खान के बेटे आर्यन जेल से घर आ सकते हैं जमानत की खबर मिलते ही शारुक की मन्नत में खुश्या चा गई घर के सबसे छोटे शहजादे अबराम चहकने लगे, भाई के घरानी की खबर से खुश होकर ओपर नीचे करने लगे शत पर आकर हाथ हिलाने लगे पिता शारुक की तरहा वो भी फैंस को शुक्रिया कर रहे थे अबराम को कई बार पीछे खीचा जा रहा था, लेकिन वो पीछे हटने को तयार नहीं थे शारुक खान भी पहली बार रिलाक्स दिखे आर्यन की जमानत का आदेश आते ही पहली बार किसी तस्वीर में पोस देते दिखे शारुक लीगल टीम के साथ खिचवाई इस तस्वीर में शारुक के चहरे से तनाव गायब था वो रहत महसूस कर रहे थे, 25 दिन बाद दिल का टुकडा रिहा होने जा रहा है जमानत मिलने के बाद आर्यन की पैरवी करने वाले जाने माने वकीर सतीश मानशिंदे ने सत्यमेव जैते कहा निचली अदालत में आर्यन की जमानत हरिच होने के बाद NCB के हाई प्रोफाईल जोनल डारेक्टर समीर बानखडे ने सत्यमेव जैते कहा था मानशिंदे के बयान को इसी का जवाब माना जा रहा है शारुप के घर के अंदर दिवाली से हफ्ते पहले का जश्न था तो बाहर पटाक ही जलाए जा रहे थे शारुप के जहने वाले बैनर पोस्टर के साथ उनकी खुशी में शरीक थे खुशी के सपल के साथी बनने के लिए कई दोस्त मननत भी पहुचे मलाइका अरोडा उन सितारों में शामिल थी जो आर्यन की जमानत के बाद शाहरुप के घर पहुची बॉम्बे हाइकॉट ने कल ही आर्यन की जमानत पर मुहर लगा दी लेकिन कागजी कारवाई में आज दिन भर का वक्त लग सकता है सम्भव है आर्यन के लिए आर्थर जेल का गेट आज शाम या कल खुले हाई कोट ने दोनों साइड की दलीलें सुनके तीन अक्यूस को बेल ग्रांट करा है आर्यन खान नमबर वन अर्बाज मर्चेंट नमबर टू एंड एक लड़की है उसका नामे मुनमुन धमेचा उन तीनों को हाई कोट में बेल दिया है आर्यन को जेल में जमानत की जानकारी कल शाम छे बुजे खाना देने के वक्त दी गई बेल की खबर मिलते ही आर्यन ने मुस्कुरा कर जेल की करमचारी को थैंक्स कहा फिर आर्यन ने बैरक के कुछ कैदियों को भी इसकी जानकारी दी आर्यन खान को बॉम्बे हाई कोट से जवानत तो मिल गई है लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल यही है आर्यन खान क्या आज ही मननत वापस पहुँच पाएंगे काफी कुछ निर्भर करेगा कानूनी प्रक्रियाओं के उपर सबसे पहले कोट के तरफ से डीटेल्ड ओरर आना बाकी है स्पेशल NDPS कोट से रिलीज ओडर आर्थर रोट जेल प्रशासन तक पहुचना है और यह पूरी प्रक्रियाओं के साड़े पाँच बजे तक पूरी हो जानी चाहिए उसके बाद कांगजी कारवाई भी आर्थर रोट जेल में होनी बाकी है यह सब होता है उसके बाद ही आर्थर रोट जेल से बाहर आ पाएंगे नहीं तो मामला शनिवार के लिए टल जाएगा कैमरा पसंद समीर शान बाक के साथ पंकर जुपाधियाए मुंबई आज तक कर दो मामला शनिवां से बाक का जो जाई जी आर्थर जाएगार्थर एफ